JaiShriRam. आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सिंदूरी हनुमान की एक अद्भुत कथा। यह कथा न केवल भगवान हनुमान जी की भक्ति को दर्शाती है, बल्कि हमें सिखाती है कि सच्ची भक्ति से भगवान कितने प्रसन्न होते हैं। एक दिन माता सीता अपने मांग में सिंदूर लगा रही थी, तभी हनुमान जी ने यह दृश्य देखा और आश्चर्यचकित हो गए। हनुमान जी ने माता सीता से पूछ लिया, माता, आप यह सिंदूर क्यों लगा रही है? माता सीता मुस्कुराई और उत्तर दिया, हनुमान, मैं भगवान श्रीराम की लंबी आयु और उनकी प्रसन्नता के लिए सिंदूर लगाती हूँ। यह सुनकर हनुमान जी सोचने लगे, यदि थोड़ा सा सिंदूर भगवान श्रीराम को इतना प्रसन्न कर सकता है, तो क्यों न मैं अपने पूरे शरीर पर सिंदूर लगाऊं, जिससे वे और भी प्रसन्न हो जाएं। इसके बाद हनुमान जी ने अपने पूरे शरीर पर सिंदूर का लेप कर लिया और भगवान श्रीराम के समक्ष उपस्थित हुए। भगवान श्रीराम ने हनुमान जी की इस भक्ति को देखकर उन्हें आशीर्वाद दिया और कहा, हे हनुमान, जो भी भक्त सच्चे मन से सिंदूर चढ़ाएगा, उसके सभी संकट दूर हो।